अपने में देश के परधान मंत्री गरीबों के मसीहा हम सब के नेता आदनिय नरिंदर मोदी जी उपस्तित हुए हैं मैं अंडोमान निकोबार द्वी सुमों के पूर परदेश द्यक्ष और वर्तमान में कोर कमेटी के सदस्य शिरी विशाल जोलीजी से स्वागत करने के लिए कहूंगा शिरी विशाल जोलीजी और सोशल मीडिया के विभिन प्लेटफॉर्म के द्वारा इस कारिकरता समवात के साथ जुड़े सभी बंदूओं का मैं हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं आजे जी हमारे प्रदेश अद्यक्ष संक्रमित होने के कारण होस्पिटलाइजड है इसलिए आज मैं स्वागत के लिए खाड़ा हुआ हूं मान्य प्रदान मंत्री जी दोहजार अठारा तीस डिसंबर को अंदमान निकोबारिस शहीत की पुन्य भूमी में वीर सुतंद्रता से नानी सुभाष चंद्र बोज जी के 75 वें भजा रोहन वर्षगांट के मौके पर आये थे और इस दूर दराज के दीव समू के दिक्कतों को देखते हुए यहां की खराब इंटरनेट व्यवस्था को देखते हुए उन्होंने अंदमान निकोबार दीव समू के लोगों से ये वादा किया था कि चिन्नाई से ऑप्टिकल फाइबर केबल डाल कर समूद्र के माध्यम से हम अंदमान को जोडेंगे और उन्होंने जब अपने भाशन में ये कहा था कि अंदमान के लोगों को भी चिन्नाई और दिल्ली जैसा सुईधा मिलेगा स्पीड वाला इंटरनेट मिलेगा तो लोगों को ये एक सपने जैसा लगता था कि इतना दोवजार तीन सो किलो मेटर की दूरी ते करकर अप्टिकल फाइबर केबल कैसे डाला जाएगे समूद्र के माध्यम से लेकिन रिकॉर्ड समय में एक हजार दोसो चोबिस करोड की लागत से ये परियोजना पूरा हो चुका है और कल हमारे हम सब के प्रिये प्रधान मंत्री जी देश को ये ऑप्टिकल फाइबर लिंग सेवा समर्पित करने वाले हैं मान्य प्रदान मंत्री जी इस फरियोजना से पूरे अंडवान निकोबार दीफ समू में विकास की एक लहर दोड़ पड़ीगी मान्य प्रदान मंत्री जी यहां जो हजारों की संख्या में लाखों की संख्या में बेरोजगार युवक है उनके हाथ में काम आएगा अंड़मान का चो मुखी विकास के लिए टूरिजम के विकास के लिए ये एक मील का पत्थर साबित होने वाला है आपने अपने भाशन में 30 दिसंबर को और भी कई परियुजनाओं के जिक्र किया था जैसे 20 मेगावाट आटम पहाड में सोलार प्लांट लगाने का विशह था इसका काम भी पूरा हो गया है आयूश हस्पताल में 50 बेट बढ़ाने की बात थी उसका काम तेजी से चल रहा है ग्यारा चर्मा अस्पताल को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल का दरजा देने का विशह था इस अक्टूबर में ये काम पूरा होने जा रहा है 50-55 मेगावाट एलेंजी पावर प्लांट का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है अनेका अनेक योजनाए निकट भविश्य में पूरा होने के कागार में हैं आपने दीपवासियों से जो वादा किया था उस वादा को आपने निभाया है कुवीट के समय जब पूरा दीप समूप पूरे देस विश्व के साथ महामारी से जूज रहा था लोकडाउन का समय था आपने इंडियन एर फोर्स के प्लेन से एर इंडिया के विवान से विशेश विवान से अंडमान दीपवासियों के लिए निकोबार के दीपवासियों के लिए दवाई मोया कराया टिपी किट मोया कराया विशेश विवान से यहां की सारी जरूरत के सम आपने भिजवाया पूरा अंडमान निकोबार दीपवासी आपके इस कर्तग्यता के लिए जीवन भर कर्तग्ये रहेंगे मान्य राष्ट्य अद्निक जी आपके अवहन पर आपने अवहन किया था कि देश में कोई गरीब भूका नहीं रहना चाहिए और मान्य प्रधान मंत्री जी के गरीब कल्यान योजना से प्रेरित होकर इस दीपों के भी नेता और कारिकरता अपनी जान की परवा किये बिना दिन रात मेहनत करके देश दीपवासियों के गरीब लोगों को जो एक दिन में कमाते हैं खाते हैं जैसे पान दुकान वाले, चाहे दुकान वाले, मच्छी बेचने वाली बहन, दाब भिक्री करने वाले भाई, ऐसे लोगों के घर घर तक समान पहुचाया, मोदी जी का राशन किट को पहुचाने का काम किया, और भी कई लोगों को सुईदा पहुचाने के लिए इस समय, लो तीप समू COVID-19 के तीसरे और सबसे खतरनाग चरण में प्रविश किया है। Invection Rate सरकारी आंकड़ा के अनुसार हमारे population का 0.27% population infect हुआ है। और हर दिन infection rate 0.02% का है total population का। जो की काफी खतरनाग अवस्था की ओर सूचित करता है, इशारा करता है। हमारा प्रदेश बहुत छोटा प्रदेश है, सुईधाय भी बहुत सीमित है। इस महामारी से लड़ते लड़ते हमारे frontline warriors जैसे doctors 42 डॉक्टर आज तक संक्रमित हो चुके हैं। पेरा मेडिकल स्टाफ बड़ी संख्या में संक्रमित हो चुके हैं। ऐसा अवस्था भी आने का संभावना है कि हमारे कई सारे doctors ना होने के कारण प्राइम्ली हेल्स सेंटर, community हेल्स सेंटर बंद होने के काजार में पहुँच रहा है। मौत की संख्या लोगों का वो भी दिन प्रति दिन बढ़ने लगा है। मानिये प्रधान मंत्री जी, आपने अपने वादा को पूरा करके COVID महामारी के समय विशेश विमान से समान पहुचा कर, दीप वाशियों के साथ साथ और पूरे देश में, पूरे विश्व में आपने जहां जहां भी महामारी से लोग जूज रहेते, वहां वहां आपने विश्व के साथ इस दीप समू के लोगों को भी आप से बहुत उमीदें हैं, बहुत विश्वास है, हमें पूरना विश्वास है, प्रदान मंत्री जी, ये जो समय हंदमान गुजर रहा है, इसमें आपकी विशेश योजना, तता आपकी विशेश सहायता का अवशक्ता है, और हमें पूरा विश्वास है, कि आपके होते हुए, हमें हर सम्भव सहायता मिलेगी, दीप वासी, दीप वासी, और दीप के कारिकरताओं को, आप से मिलने का स्वभाग्य प्राप्त हुआ, इस वीडियो कॉन्फरेंस के द्वारा, मानने हैं, राष्ट्य धख से मिलने का स्वभाग्य प्राप्त हुआ, आप का मार्ग दर्शन प्राप्त होगा, हम सब बहुत हर्शित है, और आप सब का फिर से बहुत-बहुत स्वाग्यत और अभिन्दन, जैहिंद, अब मैं विन्ती करूंगा भारती जन्ता पार्टी के राष्टे द्यक्ष माने जैपी नड़ा जी से, कि वो आएं और कार्यकर्ता को संबोधित करें, माने जैपी नड़ा जी आज के इस वर्च्वल मीटिंग में हमारे साथ उपस्थित, हमारे भारत के यश्यस्वी प्रधान मंत्री, जिनको दुनिया में नित्रत्यों के द्रिष्टी से सारी दुनिया जानती है, ऐसे हमारे भारत के प्रधान मंत्री आदर्णिय श्री नरेंद्र मोदी जी, आज के इस वर्च्वल मीटिंग में उपस्थित राष्ट्रिय महमंत्री श्री भीयल संतोष जी, यहां मेरे साथ उपस्थित राष्ट्रिय महमंत्री अरुन सिंग जी, और हमारे राष्ट्रिय मंत्री तरुन्चुक जी हमारे पूर्व में अध्यक्ष रहे और अभी स्वागत करता इस कारिक्रम के श्री विशाल जुड़िजी और हमारे रंगत के, पोर्ट ब्लेर के और दिगलीपुर के हमारे सभी कारेकरतागर्ण, हमारे सभी प्रदेश अध्यक्ष जो इस वर्चुल मीटिंग में हम सब के साथ जुड़े हुए हैं मैं अपनी और से और अपने सभी साथियों की और से और भारतिय जन्ता पार्टी के लाखों कारे करताओं की और से आधरनिय प्रदान अध्यक्ष जी का हार देख अभी नंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ आपने इस वर्चुल मीटिंग में सरकार के काम देश का नेत्रित तो करते हुए आपकी व्यस्तता और आपके काम की व्यस्तता आपको कितना व्यस्त रखती है यह हम सब लोग जानते हैं लेकिन इन सब के बावजूद आपकी संगठन में रुची और संगठन के फ्रती समर्पन और संगठन की बारीकियों के साथ जुड़ने की इच्छा ये हम सब लोगों को प्रेरित करती है तेश के काम के साथ साथ संगठन के लिए समय आपने दिया है इसके लिए तो हम समय पार्टी के लिए देते हैं ये हम सब को बहुत ही प्रेरिना देता है चार जुलाई को आपने देश के सेवाही संगठन के कारेकरम के बारे में रुची लेते हुए लगबग दो घंटे बैठकर साथ प्रदेशों का प्रेजेंटेशन लिया था और किस तरीके से हमारे क कारेकरता लाखों कारेकरता कारे कर रहे हैं सेवा संगठन उसकी आपनी बारिकियों को जाना और आपने सभी प्रदेश के कारेकरताओं को प्रोचसाहिद भी किया उस प्रोचसाहन से सारे देश के कारेकरताओं को एक नई उर्जा मिली और पूरी ताकत के साथ वो संपर्क अभियान में लगे और उसको भी सफल बराने के लिए आगे बढ़े हैं प्रधान नंत्री जी आपका संगठन की बारीकियों के बारे में जानना रुची रखना मुझे याद है आज ये जो सेवा ही संगठन कारक्रम सफल हुआ है यह जब कारक्रम करने के लिए आपने आहवा चाहिए कोई भी व्यक्ति दवाई के बगएर नहीं रहना चाहिए उसकी व्यवस्ता करनी चाहिए हमारे लोग जो दूर दराज में हैं जो परिवार से दूर हैं उनकी भी व्यवस्ता होनी चाहिए और आपने सेवा ही संगठन के कारक्रम की बारीकियों पर पूरा नजर द लाखों कारकरताओं को उपर से लेकर के बूस तक एक्टिवेट करने का मौका मिला और मुझे आपको बताते हुए खुशी हो रही है कि लगबग 22 करोड 18 लाख फूड पैकेट्स भारतिय जनता पार्टी के कारकरताओं ने जरुरत मन तक पहुँचाया इतना ही नहीं लग पांच करोड चार लाख राशन किट जिसको हम सब लोग मोधी किट के नाम से जानते हैं वह मोधी किट जिसमें दस दिन का राशन बीस दिन का राशन और कहीं कहीं एक महीने का राशन इसकी व्यवस्था करके ऐसे पांच करोड चालिस लाख पांच करोड चालिस लाख हमार मोधी किट को हम लोगों ने डिस्ट्रिब्यूट किया इसी तरीके से फेस कवर हमें याद है कि उस समय एक भी फेस कवर नहीं था महिला मोर्चा की कारेकरता आगे बढ़कर के आई महिला मंडल की कारेकरताओं को प्रेरित किया हमारे एंजियोज और सेलफ एल्प ग्रुप को प्रेरित किया और आज मुझे खुशी होती है प्रदान मंत्री जी आपको बताते हुए कि लगबख साथ करोड फेस कवर यह हम लोगों ने डिस्ट्रिब्यूट किया हमारे कारेकरताओं ने डिस्ट्रिब्यूट किया दूर दराज आज आज आगे तक पहुंचाने का काम क लिए उसी तरीके से पी-एम केर फंड में लगबख 58 लाग कारेकरता भारतिय जनता पार्टी के कारेकरम के माद्यम से जुड़े और पी-एम केर फंड में उन्होंने अपना योगदान किया यह मैं आपके साथ कहना चाहता हूँ इसके साथ साथ इस सारे अभियान में लगबख 13 लाग कारेकरता इसमें शामिल हुए और उनके शामिल होने के साथ साथ उन्होंने अपने परिवार के लोगों को भी प्रेरित किया वह भी इस काम में लगे उन्होंने भी इसमें पूरा योगदान किया घरों में भोजन बन ने लॉकडाउन लगने का जो बुलंद फैसला बोल्ड निर्णे और टाइमली ये निर्णे लिया जब दुनिया की शक्तिशाली देश अर्थ विवस्था और मानवता के बीच में जूल रही थी और वो निर्णे नहीं कर पा रही थी और इसी कारण शक्तिशाली देश के भी स्वास्त विभाग के सारे के सारे सिस्टम चर्मरा रहे थे वो असहाय हो रहे थे उस समय आपने दूर दृष्टी का निश्चे किया एक बोल्ड डिसीशन लिया और उस बोल्ड फैसले के कारण बुलंद फैसले के कारण और समय पर फैसला करने के कारण 130 करोड की जनता के जान की रक्षा की और उसके साथ-साथ सुरक्षित तरीके से इस देश को आगे बढ़ाने में हम सब लोग आपके नेत्रितों के कारण कामियाब हुए है यह मैं आपके साथ हम सब लोग जानते हैं यही नहीं आपने जब लॉकडाउन लगाया के वस्ता में देश को लड़ने के लिए तयार किया मुझे याद है उस समय देश में एक भी पर्सनल प्रोटेक्शन एक्विप्मेंट पी-पी-ई किट नहीं बनता था आज पांच लाख पी-पी-ई किट प्रती दिन बन रहे हैं और देश में आपने देश के उद्यमियों को प्रेरित किया कि ये बाहर से क्यों आ रहा है ये हमारे देश में बनना चाहिए और आपके आग्रह पर देश के लोगों ने देश के उद्यमियों ने पर्सनल प्रोटेक्शन एक्विप्मेंट बनाना शुरू किया और आज पांच लाख प्रती दिन पर्सनल प्रोटेक्शन एक्विप्मेंट बन रहे है उस समय देश में एक भी कोविड को कोविड 19 को डेडिकेटेड हॉस्पिटल नहीं था आज आपकी प्रेणा से 1400 कोविड हॉस्पिटल्स हैं और कोविड बेड के दृष्टी से ये सारी की सारी व्यवस्थाएं की गई है उस समय हमारे पास वेंटिलेटर्स की व्यवस्था नहीं थी आज 50,000 से ज्यादा वेंटिलेटर्स हमारे पास उपलब्द है और PM केरफंड के माध्यम से लगबख 20,000 और वेंटिलेटर्स पाइपलाइन में है कोई भी ICU बेड की कमी नहीं असे नहीं व्यवस्था आपके नेत्रित्यों में हुआ है टेस्टिंग ऐस समय एक सों पचास थी आज 1400 टेस्टिंग वेंटेस्थी हैं और टेस्टिंग does गिंप सथिक वार्दा की आज 5 लाग प्रती दिन टेस्टिंग हो रही है कोविड की ये वेवस्था आपने करके दी है और एक सशक तरीके से कोविड 19 को लड़ने का आपने वेवस्था की है और आपके नित्रत में कोविड 19 से लड़ने के लिए देश सक्षम हुआ है ये मैं अपने साथियों के साथ शेयर करना चाहता हूँ एक और बात रही है आपने सारे देश को साथ लेकर कि इस COVID-19 की लड़ाई लड़ी है अगर हम बड़े बड़े देशों की बात करें शक्तिशाली देशों की बात करें या अन्य देशों की बात करें तो वहां लड़ाई सरकार ने लड़ी लेकिन आप अपने प्रधान मंत्री जी सरकार के साथ-साथ आपने देश को भी तैयार किया इस लड़ाई को लड़ने के लिए आपने चाहे वो ताली बजाओ थाली बजाओ दीप जलाओ कोर्णा वाइरियर्स को होसला दिलाओ पुष्परशा करो इसके साथ-साथ पांच वार आपने पातचीत करके वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माद्यम से कोपरेटिव फेडरलिजम का नमूना आपने पेश किया उसको आपने उधारन को आपने साकार किया और सारे मुख्यमंत्री आपके साथ जुड़ करके इस कोरुना की लड़ाई में एक सफर लड़ाई के तरफ आगे यूएन के प्लाटफॉर्म से ये कहा गया कि प्राइम मिनिस्टर मोदी इस नाट ओनली अड्रेसिंग दी हेल्थ इशूज इस अल्सो अड्रेसिंग दी इकनॉमिक इशूज असी करोड की जनता जो मार्जिनल सेक्शन थी जो वंचित थी जो पीडित थी और इस लॉक्डा पांच किलो चावल पांच या पांच किलो गेहूं या एक किलो डाल ये आपने नवंबर तक की उनकी विवस्था की और असी करोड की जनता को ये विवस्था करके दी ताकि इस देश में कोई भूखा ना रह सके कोई भूखा ना रहे और सब के भोजन की विवस्था हो ये आपने विवस्था की यही नहीं बीस करोड बेहनों के खातों में आपने जंधन खाता के माध्यम से पांच पांच सो रुपए तीन महीने पंदरा सो रुपए आपने उनके जंधन खाता में पहुंचाया जिससे महलाओं का सशक्ति करन हुआ और उन्होंने अपनी जीवन या महीने तक सिलिंडर मुफ्त दिया जिससे उनके घर का चूला जल सके उनकी विवस्था हो सके यही नहीं आपने दिव्यांग भाईयों के लिए वृद्धा बेहनों के लिए और हमारे विद्धा बेहनों के लिए और विद्धा भाईयों के लिए आपने एक हजार रुपए तीन महीने तक कि उनकी विवस्ता की ताकि उनको कोई आगसी संकट नाए इस तरीके की विवस्ता की गई इसके साथ-साथ आपने किसान सम्मान निधी के माद्यम से अप्रेयल महीने में आपने किश्ट जी 2000 रुपे की और लगवग 8 करोड पचास लाक किसानों के खाते में 2000 रुपे की किश्ट गई है और आज मैं आपको धन्वाद देना चाहता हूं कि आपने प्रधान मंतरी किसान योजना के तहट सत्रा करोड रुपए, सत्रा सो करोड रुपए आपने रिलीज किये हैं किसानों के लिए और उनको सम्मान देने के लिए यह मैं आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ आपने आप निर्भर भारत के माजम से बीस लाग करोड रुपए का पैकेज दिया तीन लाग करोड रुपए आपने MSME सेक्टर को दिया उसमें से एक लाग करोड रुपए MSME सेक्टर उसका लाब उठास चुका है उसकी डिसपर्समेंट हो चुकी है इसके साथ साथ आपने एग्रिकल्चरल फार्म गेट के माध्यम से एग्रिकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बराने के लिए एक लाग करोड रुपए की विवस्था की इसके साथ साथ आपने करसान केस्टरिट काड के माध्यम से लगबग धाई करोड किसानों को लाब मिल सके इसकी विवस्ता की इसके साथ साथ आपने जो हमारे रेडी वाले हैं पट्री वाले हैं फेरी वाले हैं उनको दस हजार रुपे मिले और वो अपनी जीवन को फिर से चलाएं और अपना जीवन को चलाने में उनको सफलता मिले इसके लिए आपने पचास लाख हमारे स्ट्रीट वेंडर्स की वेवस्था की और पांस हजार करोर रुपए की वेवस्था के माद्यम से ये सारी वेवस्थाँ आपने खड़ी की हैं ये हम सब लोग जानते हैं उससी तरीके से आपने अंडमन निकोबार में भी आपके प्रधान मंत्री बनने के बाद अंडमन निकोबार ने भी अपने आपको मुख्यधारा में शामिल होता हुआ देखा है आपने जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट यहां पर चलाए हैं जिससे इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलेप्मेंट हो रहा है एक अंडमन निकोबार की तस्वीर बदल रही है कल आप आप आप्टिकल फाइबर का श्री गनेश करने वाले हैं और उसके माध्यम से वहाँ कनेक्टिविटी अच्छी होगी और जब कनेक्टिविटी होगी तो विकास चहुमू की होगा एक्रिकल्चर क्षेतर का भी विकास होगा एकनॉमिक शेतर का भी विकास होगा देनन दिन जीवन में भी विकास होगा और हमारे बेरोजगार युवाओं को रोजगार भी मिलेगा इस तरीके की विवस्ता होगी ये हमको ध्यान में रखना चाहिए आपने इस तरीके से मुझे याद है कि आप पिछले साल दिसंबर 3031 को आप गए थे आपने वहाँ पर 75 वा राश्ट्रिय धोज़ारों समारों सुभाष चंडर बोश जी ने 75 साल पहले किया था उसके अफसर पर आपने वहाँ पर धोज़ारों भी किया साथ ही साथ आपने सेलिलर जेल में जाकर जिन सुदंतरता सेनानियों ने अपने आपकी प्राणों की आहुती दे करके देश की रक्षा की थी उनको आपने सम्मान दिया और आपने वहाँ जाकर के उनकी जिस जीवन को जिस तरीके से उनों ने जिया था उसको जान करके उन वस्ता की है जिसके माध्यम से आज पोर्ट प्लेयर चाहे हमारा रंगत है चाहे हमारा दिगलीपूर है यह मुख्यधारा में शामिल हो रहा है आज हजारों कारे करता इस वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से दिगलीपूर से रंगत से और पोर्ट प्लेयर से जुड़े हैं वो सब आपको धन्यवाद भी देते हैं और आपको ये विश्वास दिलाना चाहते हैं कि ये दिगलीपूर से लेकर के कैम्बेल बे तक हमारे 406 भूत हैं सभी 406 भूतों में आत्म निर्भर भारत का संदेश हमारा एक एक कारेकरता आपका संदेश पहुंचाएगा इसको ये आत्म निर्भर भारत बने इसको इसका जो आपने तस्वीर खीची है इसको वो कारेकरता हों के माध्यम से जन्ता को समझाएगा और इसके साथ-साथ इसको आत्म साथ करते हुए उसको किस तरीके से अमली जामा पहनाएगा इसके लिए वो कटिबद है मैं एक वार पुना आपका इस वर्चुल मीटिंग में आने के लिए आपका अभिननन करता हूँ आप जो अपना कीमती समय देते हैं उससे कारे करताओं में एक नई उर्जा आती है कल सब लोग अंडमन में बहुत खुशी मनाने वाले हैं आज जब आप उनको संबोधित करेंगे तो उनको जो नई उर्जा मिलेगी उसके माध्यम से इस आप्टिकल फाइबर को भी जो इसके माध्यम से विकास होगा उसको भी वो जंता तक पहुँचाने में समझाने में एक सफल योगनान करेंगे ऐसा मेरा विश्वास है आज पुना मैं आपका अभिननन करता हूँ आपका स्वागत करता हूँ और इस विश्वास के साथ कि अंडमन निको बार का एक एक कारे करता विपरीत परिस्थितियों में भी काम करते हुए आपके संदेश को पहुँचाएगा और भारतिये जन्ता पार्टी के माध्यम से एक सफल तरीके से अंडमन के विकास में जुटेगा यही मुझे कहना है आप ने बात सुनी आप सबने मेरी बात सुनी आपका बहुत बहुत धन्यवार आज के इस कारेकरता समबात कारेकरब में फीट दा नीडी कारेकरम के तहट अंडमान निकोबार के कारेकरताओं ने जो काम किया है उसके लिए मैं सरवप्रथम परदेश के महामंत्री के रामदास जी से निवेदन करूँगा कि वो अपनी बातचीत रखें के रामदास जी माननिय राष्ट्य अत्यक्स जी, माननिय बील संदोस जी, माननिय हरुन सिंग जी, तरुन चुग जी, अंडमान निकोबार बाच्पा एका एवं तमाम तीप वासियों का और से मैं परनाम और अभिनंदन करता हूँ अगा में कल आपका दौरा अप्टिकल केबिल उपकाटन होगा, यह अंडमान निकोबार बाच्पा दीप वासिय के लिए एक इदिहासिक संद और इदिहासिक दिन होगा इस दिन को स्वर्ण अक्सरों में अब हंड़ा मान निपकोवद दीप समों के जनता लिखेगा हंड़ा मान निपकोवद दीप समों कोविट नैंटीन जैसा तबियत कैसी है यह भी थोड़ा से ठीक है भी थोड़ा से ठीक है तफ्री का मोहल हो गया था क्योंकि चार-पांच दीन तक दवाई दुकान तक बंद हो गई थी स्री प्रदेश अत्यक साजय भराई जी की नित्तित में अमारा मार्ग दर्शन विशाल जोली जी की मार्ग दर्शन से बीजेपी के कारिय करताओं ने आप जनता की सेवा में कूत पड़े अंदमान निकोबर दीप समुकत जोकर इफिटल कंडिशन एक हलग अलग ताफू है यहां में विभिन चेतर फेला हुआ है अमारा जो ताफू है एक खटब हो गया था लॉक डॉन में खाने का नहीं था पीने का पानी नहीं था लेकिन अमारा बारतिय जनता पार्टी गंड़ामान निकोबर के एक हाई ने पुरा वो ताफू तक काना पहुँचाने का काम खिट्स पहुँचाने का काम किया वहां तक काना पहुंचाया मान्य प्रदान मंत्री मान्य राष्ट्य अर्थिक जी के हगवान से जो आपका हगवान है कोई भी गरीब भूका नहीं सोना भूका पेट नहीं रहना इस चीज को आमारा बारत्य जन्तापाटी कारिय करता ने वह खुबी इस लॉक्डाउन में निवाया मान्य प्रदान मंत्री जी फोर्ट ब्लेर सिटी साउथ हंड़मान माय बंदर ये तीन डिस्टिक में अमरा छे डिस्टिक है ये तीन डिस्टिक में 15,003 रेशन किट्स हमने बाके हैं हमारा जो महिला मोर्चा युवा में मोर्चा महिला मोर्चा बेहनों ने कपड़ा करीद करके गर में सिला करके करीब 30 हाजा हैंड मेट मास्क गर में बना करके उसको गर-गर पहुँचाया गरीब जनता तक पहुँचाया में ग्रेंड लेवर जो प्रवासी मजदूर है ये जगा जगा में पस गए थे उन तक पहुंच नहीं पा रहा था उन तक रेशन किट नहीं पहुंच पा रहा था हमारा एकाई ने जा करके हाइडेंटिफाइ करा कहां पर पारतिय मजदूर कहां पर के प्रवासी मजदूर पसे हुए उन तक हमने किट्स पहुंचाया करीब 6,000 प्रवासी मजदूर को हमने जो है प्री रेशन किट्स पहुंचाया और हमारा पी आरे मेंबर कॉंसलर्स जहां जा मजदूर पस गए थे काना नहीं था वही में कम्यूटी किचन बना करके उनको रोज 4-5,000 लोगों को खाना किलाया स्टेंडर आइलेंड करीब 2800 जो स्टेंडर हाइलेंड जो कोई टीटमेंट के लिए किया था चेन्ने, गोवा, मुंबई अनेक जगा में मुक्य भूमी में उनको जो है अमरा जिजीत रेज जी की टीम ने मुक्य भूमी से फोट बलेड लाने का काम किया मानने प्रदान मंत्री जी, इसका बीच में आमरा आपका जो पत्र जो मिला इस पत्र से जो सरकार ने जो काम किया, जो इतना सुंदर आपने बताया जंगता को इस पत्र को हमने पांच लेंगवेज में ट्रांसलेट किया, क्योंकि यह चोटा बारत है, यह आनेक बासे वाले लोग बास, आनेक लेंगवेज वाले रहते हैं, इसमें कास करके इंगलीज, हिंडी, बंगाली, थमिल, तिलंगू, इसमें आमने ट्रांसलेट करके इसको गर उपर उठने के लिए मन्य प्रदान मंत्री जी ने आपने जो हाथ में निर्वर भारत जो बीस लाग करोड कर जो पैकेज दिया था हमारा सीला सिंग जी उपात एक साओ इंचार्थी मैं कोई इंचार्ज हूँ आमरा औरक महामंत्री कोई इंचार्ज है हम लोग मिल करके आमणा छे दिस्टिक है छे दिस्टिक मैं पांच बिस्टिक में अमने इसको बड़ा जिलातर पर बहुत बड़ा एक ट्रेणिंग प्रोग्राम अवरनिस प्रोग्राम किया एक प्रोग्राम में अमरा जो है डिपार्टमेंट से साथ डिपार्टमेंट से हम जो है उनको रिसोर्स परसन को बुला करके पूरा जो उनसे ट्रेनिंग लिया आत्मनिर्वरबारत का क्या है तो हमने इस ट्रेनिंग को बूत और मंदल तक पहुचा करके जनता को अवरनेस द मिला किसान क्रेडित कार में बहुत लाब मिला किसी चेतर में किसर मेन बाईलो को भी Jupiter मिला मैं पुना एक बार प्रदान मंत्री जी को अमारा रास्थे अर्थेक्स जी को अभिनंदन करता हूँ दन्यवाद करता हूँ बारत माता की जै वंदे माता हूँ बहन शंपा बेनर जी अपने मानेनिय प्रदान मंत्री श्री नयंदर मोदी जी रास्थ्रिय अध्रक्ष मानेनिय श्री जेपी नडड़ा जी रास्थ्रिय पदाधिकारी गन आज की इस कारेकरम में जुड़े प्रदेश के सभी पदाधिकारी एवं कारेकर्ताओं का हार्दिक अभिनंदन मानेनिय प्रधानमंत्री जी समस्त दिवासियों की ओर से ओएफसी केबल के लिए आपका हार्दिक अभिनंदन करते हैं धनेवाद करते हैं इन दीपो में महिलाओं के उत्थान के लिए के गय कार्यों का संक्षिप ब्योरा प्रस्तूत कर रही हो राष्ट्रिय अध्यक्ष मानेनिय नडाजी के आववान पर महिला मोर्च्या ने 15,000 राशन कीट का पैकिजिंग की थी अन्दमान के सभी डिस्ट्रिक में महिला मोर्च्या के बहनों ने अपने अपने घरों में मशीन से सील कर सुती कपडों का लगभग 30,000 मास्क का निर्मान एवं वित्रन किया लोगदाउन के दोरान अनात अश्रमों में मास्क तथार सनिटाइजर का वित्रन एवं समय समय पर अस्पताल का दोरा कर विमार महिलाए एवं बच्चों का आत्म विश्वास बढ़ाया उस समय बहुत सरे ऐसे मरीज मिले जो दूसरे दिपो से इलाज तथा देलिवरी के लिए आये थे लोगदाउन के कारण परिवरान सेवाए बंध हो चुकी थी इसलिए डिस्चार्ज होने के बाद भी अस्पताल के बरंडा में रहे रहे थे जिनके पास खाना और पीने के लिए पानी का सही विवस्था नहीं थी हमने अस्पताल के किचन में बात की किकी उस दौरान होटल बंध हो चुकी थी जादा तर होटल कुरंटेन के लिए लिया गया था उनके पास खाने के लिए बहुत मुश्किल हो रही थी हमने अस्पताल का किचन में बात की, उनका भोजन इवं पानी का बंदवस किया, तथा कतेश अध्यक्स जी की सहायता से अड्मिस्टिशन से बात कर स्पेशल बोर्ट से उन्हें अपना घर भिजवाया माने निये प्रधानमंत्री जी, लोकडाउन के दौरान बहुत सरे घटना है, मेरे मन को छू गया था, उनमें से एक छोटी सी घटना मैं बताना चाहूंगी, कुछ महिला बहने मेरे पास आकर रो रही थी, जिनका पती, कैंसर पेशेंट, लिवर या डायलेसीस के पेशेंट और उन महिलाए, कोकुनाट शेल, सी शेल के हैंडिकप आइटेम से आइटेम बना कर उसे बेच कर अपना परिवार चला रहे थी, कोविट-19 के करण टूरिस्जम बंद हो गया था, आज उनके लिए घर चलाना मुश्किल हो रहा है, माननिये प्रधानमंत्री जी, पीछले 30 में संचार कांती आएगी, वाकई में, कल जब आप वीडियो कांसरेंस के द्वारे इसे उधगाटन करेंगे, हमारे दीपो में भी ये एजुकेशिन, ये लर्निंग, ये मार्केटिंग को बल मिलेगा, और ऐसे महिलाए अपनी रोजगार ये मार्केटिंग के जरिए पुन में शुरुआत कर पाएंगे, माने निये प्रधान मंत्री जी, मैं पुना, समझ दिभासियों की ओर से आप करीड़ाय से धन्यवाद करती हो, बहुत बहुत धन्यवाद आपका भारती जन्ता युवा मुर्चा के ध्यक्ष एनके उदे कुमार जी से मैं विन्ती करूंगा, कि वो सिंशिप्त में अपनी रिपोर्ट रखें, उदे कुमार जी माननिय प्रदान मंद्री जी, माननिय राष्ट्रियाद्यच जी और उबस्तिप पदिगरिगन, साथ में सभी कारिय करताव, बाईयों, बेनों, दोस्तों, सभी का प्रनाम और अभिनंदन इस वागडाउन के कडिन परिस्तिती में प्रसिडंट अर्जे बहराई जी और मिसाल जी के साथ मिलकर आयरस समसियाओं को साल्व करने के लिए बारदिय जन्दा युवामर्चा दिन राज प्रयास किया है, उसके लिए कारियाले में हेल्प लैन भी रखा गिया, जितने भ बुकापेट ना रगे, इसके लिए कम्मुनिटी किचन का दहर डैली अजार से जादा अर्नदान किया है, इसी तरह रेंगत, दिगलेपूर, माये मंदर में भी युवाम उर्चा सबसे मिलकर अर्नदान किया है, माने जी अब प्रदान मंदरी जी, कोरना वारियर्स, PBMC के सैनिटेरी मजदुर, उनका मनबॉल बढ़ाने के लिए, उनके बीच जाकर, ब्रेकवास्ट, मास्क, सैनिटाइसर, डिस्किपूशन किया है, जो लोग कोरिंटेंड में ते, दूर दूर बसे पे, उनके लिए भी रेसन केट, पानी, दूर दूर डेलिवरी किया है, इंटर युआ के मेंबर्स कुद जाकर, ब्लड डोनेट किया गिया है, इंटर एलन का पेसन कोई देथ हुआ है, उनका बोड़ी लेने जाने के लिए, माता बैने रोते रोते, अमारा कार्य ले आते ते, उन सभी को साइधा देकर, सारे परमिसन लेकर, कोवी टेस्ट वाकर, घर त प्रेमिली ममबर्स के लिए, डिसी अबिस्ट के बार रोते वे बैठेते, फिर उनका कोई, उन्हें कोई किया, करा है, अमारे कार्य ले में जाओ, आपका मदद मिल जाएगा, तो उनका बात उसने रोते वे इधर आया, फिर अमलोग ने सभ मिलकर, उनका बोड़ी भी गर ओंचाने के लिए पूरा मदद किया, मुझे इस संगर्स सेवा करने के लिए जिम्मदारी मिला, संगर्स में सेवा करने के जिम्मदारी मिला, उसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, सभी का बहुत धन्यवाद, इरन दन्यवाद, इरन दनमना मुंबलोडन प्रदेश के स्योज़क M.V.N.O.D. जी से विंती करूँगा कि वो अपनी रिपोर्ट रखे M.V.N.O.D. कि बहरत के SSVI प्रदान मंतरी मानिय नरेंदर मोधी जी बारतिय जनता पाटी के राश्टिय अध्यक्स J.P. नड़ा जी ुप इस कारिक्रम में जुड़े तमाम राश्टिय प्रदादिकारी और प्रदेश के प्रदादिकारी तो 2019 में मानिय अध्यक्स जी और मानिय प्रदा को हमारे राष्टी अध्यक्स जी ने कावान किया कि कोई भी गरीब भूका नहीं सोना चाहिए हमने तुरंट प्रदेश अध्यक्स आजे बरागी जी पूर्वा अध्यक्स विशाल जी विश्णो जी इन सब से संपर्क करके हमने एक टीम बनाया और मानिये प्रदान मंत्री मैं बताना चाहता हूँ यह बहुत छोटी जगह है हमारी पासди मगने के लिए सामान मंगने के लिए उनोंने का कि मोधी जी से माँपनाम जी ने अवान किया है एक आपका सम्मान आपका नाम उन्होंने अपने दर्वाजे खोल दिए और हमने जो मांगा उने दिया मान्या प्रदान मंत्री जी हम लोगों ने लगबक साथ तन सामान लेकर एक सेंटर प्लेस में सेंटरलाइज किया चावल दाल तेल आठा सब कुछ हमने किया और इस सामान से हमने 22,000 पैकेट बनाया रैशन किट और हमने हमारे 54 शक्ति के इंदर में इसको पुचाया इसके साथ साथ काफी स्टेंजर आइलेंड़ेस फसे थे हमने इश्कॉन टेंपल हमने प्रनक कनिया संग हमने वनवासी कलियान आश्रम हमने ये प्रयास किया कि कोई भी भूका ना रहे हमने हर लोगों को यह मोर्चा और मार्च को राष्टी अध्यक जी का हवान आया पीम कैर्श फंड में लोगों को डोनेट करना चाहिए तो हमने एक्टीप नाया संजे सिंगी मैश्वर लाल और उदेशंकर सिंगा इन लोगों ने शोशल मेडिया के तरू पोडिंग के तरू लोगों को जागरूप कराया प आफी बढ़ चड़कर पांच हजार आठ सो इक्यासी पाटी कारिया करता हो ने आठ लाग रुपया का राशी जमा हुआ और हमने पीम के एरफंड में जमा किया प्रदामंत्र जी में एक शोटी से वाक्या के साथ समाथ करना चाहता हूं जब एप्रल 6 को हम लोगों ने पह किया है हम लोग नहीं पर जमा करेंगे और उसी दिन उन लोगों ने तीन सो टेकर वह पे वहीं की लोगों से लेके बाटा तो हमने एक साथ से तारीकों सब जगा बाटा है मुझे इस सेवा इस अंगर्श में मौका सेवा करने का मौका मिला इसके लिए शुक्रिया और मैं मैं आपका दुबारा शुक्रिया आदा करना चाहूंगा ओफ्सी केवल के लिए जिससे परियतन जो एक मात्रिया इंडेस्ट्री है कल से परियतन के लिए एक गेम चेंजर होगा आपका बहुत-बहुत दुनियावाद अब मैं विंती करूंगा रंगत जिला के अध्यक्ष शिरी मले स्वामी जी से कि वो अपनी जानकारी रखे शिरी मले स्वामी जी सार वनकाम नमस्कार वनकाम अमरा माननिये प्रणाव मिर्जी लारधिया जनरापाटी के अमरा माननिये राष्टिये अध्यक्ष शिरी शिरी कमिटी दिस्टी कमिटी मन्डेल कमिटी पाटी बदा जिनारी सबको नमस्कार अमारा लोक डाउनका अंदर रंगत जी सिक्मे बुजूर विदवा मैला आवर गरीप गर्को अमरा पाटी कमदस्चे लगबग सांसो पईवार को काना रूटी गर गर में पुण्चाक्षिया अमरा डिस्टिक कमिटी मन्डेल कमिटी मैला सबी हेल्प्स मतच से लोकल कलेक्शन करके लगबग आठ सो पईवार को रेशन पेगेज गर गर में दिया गिया उनका साथ अमरा मैला मुर्चा का तरफ से अमरा पाटी मतच से अमरा रंगत डिस्टिक में पांच आजार मास बना कर वो गर गर में गर गर में अमलों को पटवड़ा किया है उनका साथ गरी पाटवला बाई को गर में कम से कम रंगत डिस्टिक में साथ सो पडिवार को रेशन बेकेज अमलों को गर गर में पुचा किया है उनका साथ अमरा पाटी के आदमी बुजुर आदमी को शिश्टिक यहो उमर वाला को गर्पवजी माहिना को मेडिकल में जाकर दवाई लेके गर गर पुचा किया है कोंकर साथ इतनी काम सलते हुवे माननियर प्रणमंद्री जी अमरा अंधमान दीपवाशी को आप्टिकल बैवर कैबिल वायर इधर में पुचा किया उनके लिए आपको कोडी कोडी पुरुनाम नमस्कार नन्री वनकम अब मैं विंति करूंगा जिला डिगली पुर के महमंत्री केवी राज जी से कि वो अपनी रिपोर्ट रखें जिला द्यक जी संकरमित हुए हैं केवी राज जी महमंत्री अपनी रिपोर्ट रखेंगे माननिय रास्तिय अज्यक्स जी बुद्धर गांधी जीसस जेसा अवतार लेके दुनिया को रक्षा करने के लिए कुजराथ से आये हुए प्रेमिनेस्ट्री अनरेबल प्रेमिनेस्ट्र राप इंडिया मोधी जी आओर गलके के अनगे मलमानन दा नंटी कले तरिवेत्ट को गिरें सर हमारा डिगलीफूर डिस्टिक में सर पंदरा पंचायत है डोटल इपंदरा पंचायत में हमारा हजाई बहरेगी जी जो प्रेसेरेंट आपने बनाया उनको एक गरीब करका बैटा तलीद करका बैटा इसको आपको कैसा हम दनीबात कर रहें तो कोडी कोडी नमस्कार कर दोए गरिप का बारी में बहुत कूर जानकरी है सर अजय बहरेगी जी को उन्होंने शुरुआत में फर्स्ट पेस में अमको रेसें पोड़ेस से बेजाता है उसका साथ साथ में हमरा यहां में हमरा असीद बरई जी हमरा डिस्टिक प्रेसिरेंट हर हम और हल्पना जी औ आपको मिला हों कि पोड़ेस से आयो सामान को मिलाकर एक पंचायत में चालीस जन को हम लों कर जो है उसमें जो भुजरू कम नहीं जा सकता एंजिया सिकता ऐसा बुजरू को साथ मुमार को ओपर में जी सा है जो हांडिकप्र हम को हमने हर एक पंचायत में 40 जंख को सेलेक्शन करके थोटल 600 पैटाद में एक साल असका बात में हमरा हाजई बहलेगी जीणे फोट बेयर से मास्क बना कर देएное था सर 1015 पंचायत में टोटल तीन सो मास्क दिया सर तीन हजार मास्क दिया सर वो तीन हजार मास्क को हम लोग हर पंचायत में दोसो दोसो को देखेर और गली-गली में कड़ा होकर जो मास्क पहन कर नहीं आता थे सुरू में एप्रिल में उसको अम लोग गली-गली में जो रोड में कड़ा होकर सब को दिया था sir उसका बाद में sir second place में और से समान बेजा वर जैसा अजे बेरिगी जी और विचाल जोली जी और उनका और जितना भी स्टेट कमेटी में जोबिस वेर से सब मिलाई के मिलके वासे समान बेजा उसमें आटो अलब आइक 307 जन को आटो जो चलाते हैं उनको और जोटो जोटा कुम्टी दुकान रखाए सर 138 जन का और कार को ड्राइवर जो है उनका काम भी नहीं था सबका तो 48 जन का और जो खुली काम कर रहा है उसको 33 जन का और जो टूरिस्ट पोर्ट जो अपरेटर है उनका काम नहीं था बंद हो गया उसका 28 जन को टोटल 584 जन का सिकेट पेस्ट में दिया गिया है सर और कमुनिटी किच्छन का मध्यम से हमारा यो मर्जा डिगलीपूर का जो जो मलाई दास जो जो जनल सरेटी है उनका नित्रत में उनका नित्रत में उनको शाब मिलकर आपको चा जो कोई ववस्ता नहीं ता उनका काने का सारा वोटल बनता ऐसा लोगो का और पोलिस करमी जो करना पैटर से पोलिस करमी कारी किया है उनका भी 4,000 आदमी को डिगलीपूर में काना किलाया सर और अपने जो बताया जो को जो जो संबान देना है उसका आपको जो अधेस लेक अजितने भी डिश्टी कमेटी अभीस पर सब मिलकर सर डॉक्टर होस्पिटल जाकर और ताना में जाकर सभी जगा में आपको उनका फूल चीट कर हम लोग सम्वानित किया सर उसमें आपको जो सफाई करमेच चारिये जो है सर डिगलीपूर में पूरा साफ सफाई सर अका हु पूरा प्यार करता है सर बंगलीपाई लोग आपको डिगलीपूर एक बार आना चाहिए सर यह हमारा बहुत-बहुत प doctrine करने के लिए जैसा कर आप जन्यमाद क्या इसका बहुत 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 भरत बहुत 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 सब्रक clotol करोंगा और कि में ठीग रूँगा कि अशिवुत द्र वीचि करोणगा गरीबों के मिसीः असी करोड गरीबों को आठ मीने तक बोजन देने वाले हमारे परधान मंत्री आदने श्री नरिंदर मोदीजी से कि वो हम सब का मारक दर्शन करें छोटे-छोटे दीवबों में बैठे कारे करता किस तरह काम कर रहे हैं और आपके मारक दर्शन आपके अवाहन पर उन्होंने इस सेवा के कारे को आगे बढ़ाया है इसलिए मैं विंती करूंगा भारत के प्रधान मंत्री श्री नरिंदर मोदीजी से कि हम सब का मारक दर्शन करें सब को नमस्कार देश की आजहादी के आंदोलन को धार देने वानी वीर सावरकर और नेताजी सुभास्चंदर बोश जैसे आजहादी के अनेक तपस्वियों से जो धर्ती जुड़ी भी है ऐसी पुन्यस्थली को मैं बंदन करता हूँ आप सभी साथी कोरोना से और आज आप से विस्तार से मुझे सुनने को भी मिला समाज की भराय के लिए काम करना एक बीजेबी के कारकरता ग्रूप में सेवा ही संगठन इस भाव को आप सब ने इतने कठीन छेत्र द्वीप समू दूर दूर घर घर पहुँचाया और वो भी शब्दों से नहीं अपने आचरन से पहुँचाया अपने वहवार से पहुँचाया समाज के प्रती आपकी जो संवेधना है उस संवेधना की धारा को बहा करके प्रत्किया अन्दबान के लोगों को वहां आने वाले परियटकों को बीजेपी के कायर करता के नाते आप से जो अपेक्षाय रहती है मैं आज आपका सब का इतना डिटेल्ड रिपेर्ट सिनने के बाद मैं कह सकता हूँ कि आप इस उत्तम परिक्षा में उत्तम तरीके से पार उत्रे है सेवा और समर्पन के इन संवस्कारों को हमें समरुद्ध करना है आगे बढ़ाना है बिमारी हो या व्यापार कारोबार हर समस्या से निपटने के लिए हम जुटे हुए है हमारे सभी वैज्ञानिक भी इस काम में पूरी तरह लगे हुए है हमारी कोशिस होनी चाहिए कि हम गर गर तक हर परिवार तक समवाद बनाए रखे इस मुश्किल समय में हमें सब के काम आना है लेकिन ये भी सही है कि काम करते करते संकट भी मोलना होता है हमारे कई कारकरता भी है हमारे दिख जी भी इस सेवा भाव के कारण लोगों के बीच जाने के कारण वे भी कारोना प्रजिटिव ही है लेकिन फिर भी उन्होंने सेवा के भाव को जीने का भरसक प्रयास किया और इसलिए काम तो करना ही है सेवा कर रही है लेकिन साथ साथ दोगज की दुरी मास्क है जरूरी इस मंत्र को हमें हर व्यक्ति तक पहुंचाना भी है और उसके आग्रह भी रखना है साथ यप पिछली बार जब मैं अंडमान आपके बीच आया था तो देवस्थली तुल्य सेलूलर जेल के दर्शन किये थे मुझे पोर्ट ब्लेर के दक्षिन शोर पर तिरंगा फैराने का भी स्वभागी प्राप्त हुआ उस समय अंडमान और निकोबार द्वीप समू के विकास को लेकर आप सभी से भी विश्थरुत चर्चा की थी इस दौरान अंडमान निकोबार द्वीप समू के संपूर्ण और संतुलित विकास से जुड़े अनेप प्रोजेक्ष को मंजुरी भी दी गई थी यह संतोष की बात है कि अंडमान और निकोबार की मोबाईल फोन करनेक्टिविटी वहाँ तेज इंटरनेट की सुविधा देने वाले प्रोजेक्ष के लोकारपन से एक दिन पहले भारते जनता पार्टी के इस कारकम की कारण एक बीजेपी कारकरता की रूप में आपके बीच आने का मुझे अवसर मिल गया कल जब इस परियोजरा का लोकारपन हो जाएगा तो अंडबान और निकोबार दियुश्ववू में इंटरनेट कनेक्टिविटी में बहुत बड़ा सुधार आएगा बीते वर्षों में जब भी आप जैसे साथी दिल्ली मुझे से मिलने आते थे और जब मैं पिछली बार आया था तब भी नेटवर्क की समस्या का मामला बार-बार चर्चा में आता था मुझे विश्वास है कि कोरोना के समय में मिल रही सुवीधा से अंडबान लिकोबार दीप में बच्चों की पढ़ाई लिखाई बैंकिंग और दूसरे सेवाओं में आउनलाइन सुवीधा का ज़्यादा से ज़्यादा लाब मिलना संभव हो पाएगा आपको भी और अंडबान में टूरिजम और दूसरे व्यापार कारोबार से जुड़े साथियों को भी इस तरह वर्चुली देश और दुनिया से जुड़ने में अब कोई समस्या नहीं आएगी साथियों नए भारत के निर्माण के लिए पूरे देश का संतुलित विकास आवश्यक है हमने सुनिश्चित किया है कि सरकार भलेई एक जगह से काम करती हो लेकिन उसके कारियों का लाब देश के कौने कौने तक पहुँचना चाहिए हमने समाज की आखरी पंक्ति में खड़े व्यक्ति पर ही सिर्फ भही नहीं बलके देश के आखरी छोर में बसे व्यक्ति पर भी फोकस किया है इसी का नतीजा है कि किसी योजना या कारकम के लॉंचिंग से वेकर उसके क्रियानवें तक गवननस के हर पहलू को देश भर के सभी इलाकों में ले जाये गया है एक तरफ हम गरीबों के लिए घर, सौचालय, रसोई गैस, पिने का पानी, बिजली, मोबाइल, इंटरनेट, सडक, रेल कनेक्टिविटी जैसी बहुत ही मूल जरूरतों को पूरा कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ मेगाव और आधुनिक प्रोजेक्ट पर भी तेजी से काम कर रहे हैं सिरफ अंडबार, निकोबार, द्विप, समू की ही बात करें तो केंदर सरकार की योजनाओं की पहुँच यहां बेहत प्रभावकारी रही है एक आइलेंड से दूसरे आइलेंड तक एर कनेक्टिविटी में सुधार करते हुए देश के बाकी हिस्सों से आइलेंड को एर्वेस से भी जोड़ा जा रहा है पॉर्ट ब्लेर एरपॉर्ड का बड़े पैमाने पर विस्तार किया जा रहा है भविश्वें लोग सी प्लेंड के माध्यम से स्वराजदीप, शहीद वीप और लॉंग आइलेंड की यात्रा कर सकेंगे इस पर भी काम जारी है लगवक तीन सो किलोमेटर के नेशनल हाइवे पर भी काम शुरू हो गया है और यह रिकॉर्ड एक प्रकार से रिकॉर्ड समय में पूरा हो जाएगा इससे आइलेंड के कई हिस्सों में न सिर्फ पहुंच आसान होगी बल्कि मेडिकल, सोशल और टूरिजम इंफरस्रक्टर को भी बढ़ावा मिलेगा इस छेत्र के युवाओं के लिए कई हाइर एजुकेशनल इस्टिटूशन बनाए गए है इनमें अंकॉल कॉलेज, मेडिकल कॉलेज और लॉ कॉलेज सामील है आइलेंड का जीवन आसान बनाने के लिए, वहाँ खुशाली लाने के लिए, जो भी जरूरी काम है, वो तेजी से पूरे किये जा रहे हैं मेरा आपसे आग्रह है कि भाजपा का एक करमट कारकरता होने के नाते, आपको पहले की स्थिती, आज की स्थिती और आने वाले परिवर्तन का एक तुलनात्मक नजरियां लोगों के बीच रखते जाना चाहिए पार्टी कारकरता गरूप में आपकी ये भी जिम्मेदारी है कि सरकार के हर योजना का लाप हर लाभारती तक पहुँचे साथियों, अंडबान निकोबार दीश समूने भारत की आजादी के आंदोलन को ताकत दी है आप मंदिर भर भारत के लिए नए भारत की रक्षा, सुरक्षा और सम्रुद्ध के लिए भी अंडबान निकोबार की व्यापक भूमी का है इसी को समझते हुए दोहजार सत्रा में ही आईलेंड डेवलोप्मेंट एजन्से का घठन किया गया था जिसमें सभी महत्वपों स्टेक होल्डर्स को शामिल किया गया इंड़स्ट्रियल डेवलोप्मेंट स्कीम्स के इस पूरे ख्षेत्र में MSM और दूसरे उद्योगों को प्रोचाइट किया जा रहा है यह हमारे देश का सोभाग्य है कि हमारे पास अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग चीजें हैं जिनको हम विक्षित कर सकते हैं जैसे अंडमान और निकोबार में से सीफूड हो, और्गेनिक प्रोडक्स हो, कोकोनट बेज प्रोडक्स हो, इन से जुड़े उद्योगों को हम बल देने वाले हैं अंडमान और निकोबार के बारा आइलेंड्स का चैन किया गया है, जहान हाई इंपक्ट प्रोडक्स का विस्तार किया जाएगा साथियों, ब्ल्यू एकोनामी के लिहाज से, ट्रेड के लिहाज से, अन्दमान और निकोबार स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर है यह चेन्नाई पोर्ट, कोलकता पोर्ट और बंगला देश के मोंगला पोर्ट सहीद कई पोर्ट से बहुत कॉंपेटिटिव डिस्टन्स पर सीथ है समंदर के जरिये माल डुलाई का काम तेज गती गट रहा है ऐसे में गहरे पानी की सिविधा वाला प्रस्तावित ट्रांस्रिप्मेंट हब अंडमान और निकोबार को वैश्वीक समुदिरी व्यापार का प्रमुक्तेंद्र बना देगा आने वाले समय में अंडमान निकोबार, ब्लू एकोनमी का पोर्ट, मेरिटाइम और स्टार्ट अप के हब के रुप में विक्सित होने वाला है साथियों, आप सभी जाब्रगरूग साथियों से चर्चा करने का मुझे मुका मिला, आपसे कई बाते सुनने का मुका मिला और गरीबों के लिए किस प्रकार चे आप सक्रिय थे, इन सारी बातों को सुनकर के मुझे भी एक नई प्रेड़ना और उर्जा मिली है आप पार्टी के कारकमों को लगातार आगे बढ़ाते रहिए, स्वच्छता के संकल्ब को और आगे बढ़ाते रहिए और आपने मुझे दिगली पूर आने का निमंतर दिया, इसके लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ और मुझे जुरूर खुशी होगी कि कभी ने कभी ऐसी सुविदा बने कि मैं भी आपके बीच में आऊँ और आप लोगों ने जो सफाई का काम किया है वहाँ के पंचायतों ने, वो मैं खुद देखूँ, मुझे अच्छा लगेगा देखते हैं कैसे बनता है, सिंगल यूज प्लास्टिक को लेकर जो हपियान हमने छेड़ा है, उससे भी लोगों को जोड़ता बहुत जरूरी है और देखिए जहां टूरिजम का ख्षेत्र होता है, वहाँ पर सफाई, यह सबसे बड़ी ताकत होती है और इसलिए मुझे विश्वास हैं कि अन्यमान निकोबार के सभी द्विपोपर स्वच्छता के विशे में बहुत ही आग्रही बनना पड़ेगा जो टूरिजम के लिए एक बहुत बड़ी ताकत बनेंगे अन्यमान निकोबार के हर बीश को हर समंदर को हमें सुद्ध रखना है, स्वच्छ रखना है यह हमारे एकोसिस्टिम के लिए भी जरूरी है और आने वाले समय में टूरिजम के लिहाद से भी यह जरूरी है साथियों मुझे वैसे तो कल बात करने का मुका मिलने ही वाला है लेकिन आज पार्टी का कारकम था और मुझे आज आपको सुनने का मुका मिलने वाला था कल का कारकम की रचना तो ऐसी है कि जो मैं मुझे बोलना है लेकिन मेरे लिए खुशी है कि मुझे दूर दूर इन वीपों में बैठे हुए और दिन रात लोगों की सेवा में लगे हुए साथ्यों को सुनने का मुका मिला मैं हमारे राश्री अद्यक्ष सिमान नडडा जी का भी बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने आज इस कारकम में मुझे निमंत्रित किया आप सबसे बात्चित करने का मुझे आउसर दिया और विशेशकर से आपको सुनने का आउसर दिया क्योंकि इससे पता चलता है कि कितने कार करता कितने सेवा भाव से और जब लोगों को लगता है वे कहीं कोरोना घर में आ जाएगा तो उसके बजाएं चिंता किये विना खुद की परवा किये विना लोगों की चिंता की ये अपने आप में बहुत दी प्रेरक है मुझे विश्वात है कि आप सब का एक काम जुरूर रंग लाएगा मैं यही कहूंगा आप अपना ख्याल रखिये अपने परिवार्जनों का ख्याल रखिये और सेवा का काम तो चलता ही रहेगा लेकिन हम दोगज की दूरी मास्क पहनना यह सारी जो बाते हैं जिसमें कोई कॉम्प्रोमाइस किये विना आप काम करते रहेए मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत आभार वेक्तर करता हूं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं